Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. TGT PGT practice set six में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक ही वर्ग की जातियां हैं, यानी सेम क्लास स्पेसीज आर, कौन सी होंगी एक ही वर्ग की जातियां? आंसर सही होगा इसमें पहला, स्कॉर्पियन और स्पाइडर सेम क्लास की जातियां होती हैं और ये संघ आर्थ्रोपोडा के जंतु होते हैं। आर्थ्रोपोडा के, आर्थ्रोपोडा माने जोड़ युक्त, अर्थात इस संघ के जंतुओं के जो उपांग होते हैं वे जोड़ युक्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ग में रुधिर रंगा हीमोसाइनिन है? यानी किस वर्ग में, इनमें से चार वर्गों के नाम दिए गए हैं, चार संघों के नाम दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऐसा संघ है जिसमें रुधिर रंगा पदार्थ हीमोसाइनिन पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें बी, मोलस्का में। आपको बता दें कि जो हीमोसाइनिन है यह एक श्वसन वर्णक होता है, श्वसन वर्णक या पिगमेंट होता है। और जो मोलस्का है इस संघ का अध्ययन मेलाकोलॉजी कहलाता है। और मोलस्का संघ जॉन स्टोन ने दिया था। मोलस्का संघ का नाम किसने दिया? जॉन स्टोन ने मोलस्का नाम दिया था। और इस संघ के कुछ प्रमुख जंतु जैसे यूनियो है, पाइला है, ऑक्टोपस है, सीपिया है, पर्ल ओएस्टर है, पर्ल ओएस्टर से मोती प्राप्त की जाती है। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितारा मछली में कौन सा अंग श्वसन एवं चलन दोनों का कार्य करता है? सितारा मछली को एस्ट्रियास बोला जाता है। एस्ट्रियास यानी एस्ट्रियास पे कौन सा अंग श्वसन और चलन यानी रेस्पिरेशन और लोकोमोशन दोनों का वर्क करता है, दोनों का कार्य करता है? आंसर सही होगा इसमें C, tube feet. Tube feet दोनों का कार्य करता है। और जो सितारा मछली होती है ये समुद्र की पथरीली जो सतह होती है वो इसी पथरीली सतह पर ट्यूब फीट की सहायता से रेंगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैरोलस लीनियस की नामकरण पद्धति है। कैरोलस लीनियस जो वैज्ञानिक थे इनकी नामकरण पद्धति कौन सी है? तो बायोनोमियल। बायोनोमियल यानी द्विनाम पद्धति का आविष्कार कैरोलस लीनियस ने किया था। और ये कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो ये स्वीडन के वैज्ञानिक थे, स्वीडन के। और इस पद्धति में प्रत्येक जीव के दो नाम होते हैं। इनके दो नाम जो पद्धति थी इसमें प्रत्येक जीव के दो नाम होते हैं, पहला वंश और दूसरा जाति, यानी पहला नाम जेनेरिक और दूसरा स्पेसिफिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिषेक जनन साधारणतः किनमें मिलता है? अनिषेक जनन किनमें मिलता है? चार समूहों के नाम दिए गए हैं इसमें और एक एक समूह में तीन तीन जंतुओं के नाम लिखे गए हैं। आंसर इसमें सही होगा पहला, आंट्स, बीस और वैप्स, ये जो हैं अनिषेक जनन इनमें साधारणतः मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने जंतुओं के वर्गीकरण में महत्वपूर्ण योगदान दिया है? ऐसा कौन सा वैज्ञानिक है जिसने एनिमल क्लासिफिकेशन में इंपॉर्टेंट योगदान दिया है, महत्वपूर्ण योगदान दिया है? आंसर सही होगा इसमें बी, लीनियस ने। और लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है। अगर पूछा जाए कभी कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कौन है, तो लीनियस हैं। और इनकी जो एक पुस्तक है सिस्टेमा नेचुरी, सिस्टेमा नेचुरी में इन्होंने जंतुओं का वर्गीकरण किया है और किस आधार पर, तो उनको वैज्ञानिक नाम देकर के उनका वर्गीकरण किया है सिस्टेमा नेचुरी में। और इनकी दूसरी पुस्तक है जेनेरा प्लांटेरम, जेनेरा प्लांटेरम इनकी दूसरी पुस्तक है जिसमें इन्होंने पौधों के वर्गीकरण का वर्णन किया है, पौधों के वर्गीकरण का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, पुर्तगाली लड़ाकू है, पुर्तगाली लड़ाकू कौन सा, इसमें ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सही होगा इस पे डी वाला, ए पॉलीमॉर्फिक क्लोनिकल सिलेंट्रेट होता है पुर्तगाली लड़ाकू। आपको बता दें कि पुर्तगाली लड़ाकू फाइसेलिया को कहा जाता है। जो फाइसेलिया है इसे पुर्तगाली लड़ाकू कहा जाता है और ये सिलेंट्रेटा संघ का प्राणी है या निडेरिया संघ का प्राणी है। तो फाइसेलिया को क्यों कहा जाता है पुर्तगाली लड़ाकू? क्योंकि इसका जो ऊपरी भाग होता है वो पानी की सतह पर उतराता हुआ उल्टे जंगी जहाज जैसा दिखाई देता है। जब पानी की सतह पर उतराता है तो उल्टे जंगी जहाज जैसा दिखाई देता है, इसीलिए इसको पुर्तगाली लड़ाकू कहा जाता है, युद्धपोत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग केवल समुद्री जल में रहता है? इनमें से कौन सा वर्ग है जो केवल समुद्री जल में रहता है? आंसर सही होगा इसमें डी, इकाइनोडर्मेटा जो संघ है ये समुद्री जल में रहता है। आपको बता दें कि इकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत सितारा मछली आती है। सितारा मछली को एस्ट्रियास भी कहा जाता है और इसी के अंतर्गत ब्रिटिल स्टार भी आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कशेरुकी जंतु नहीं है। कशेरुकी जंतु ऐसे जंतु जिनके पीठ में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, यानी जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उन्हें कशेरुकी जंतु कहा जाता है। लेकिन यहाँ प्रश्न में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कशेरुकी जंतु नहीं है, यानी कि जिसके पीठ में रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है। तो इसमें आंसर सही होगा डी, एम्फिऑक्सस। एम्फिऑक्सस जो है ये कशेरुकी जंतु नहीं है, बाकी जो शेष तीनों हैं ये कशेरुकी जंतु होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों का मुख्य लक्षण जो अन्य आर्थ्रोपोडा में नहीं होता। कीटों का मुख्य लक्षण कौन है जो अन्य आर्थ्रोपोडा में नहीं मिलता है? आंसर सही होगा इसमें सी, three pairs of leg, ये वाला आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग पोरीफेरा का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? पोरीफेरा का canal system, spicule, shape of choanocytes और एस्कोसाइट्स। आंसर कौन सा सही होगा इसमें? आंसर सही होगा बी, स्पेक्यूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया सोलियम में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? टीनिया सोलियम में पूछा गया है उत्सर्जन किसके द्वारा होता है। तो टीनिया सोलियम जो है ये संघ प्लेटी हेलमिन्थीस का जंतु है, प्लेटी हेलमिन्थीस का। और प्लेटी हेलमिन्थीस संघ के जो जंतु होते हैं उनमें ज्वाला कोशिकाओं के द्वारा उत्सर्जन होता है, ज्वाला कोशिकाओं के द्वारा। और ज्वाला कोशिकाओं को अंग्रेजी में फ्लेम सेल्स कहते हैं, फ्लेम सेल्स। इसलिए ऑप्शन सही होगा इसमें बी वाला, फ्लेम सेल्स। और जो पहला ऑप्शन है नेफ्रिडिया, ये एनिलिडा संघ के उत्सर्जी अंग होते हैं, एनिलिडा। और जो सी वाला ऑप्शन है मैल्पीघियन ट्यूब्यूल्स, ये आर्थ्रोपोडा संघ में जो कीट पाए जाते हैं, कीटों में मैल्पीघियन ट्यूब्यूल्स उत्सर्जी अंग होते हैं। और जो चौथा वाला ऑप्शन है ग्रीन ग्लैंड, ये भी आर्थ्रोपोडा संघ में लेकिन झींगों में पाई जाती है, यानी प्रॉन वगैरह में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजकल वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है? आजकल यानी आधुनिक वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? तो आंसर सही होगा इसमें B, similarity in external feature के आधार पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ स्क्वैमेटा में होते हैं, स्क्वैमेटा में क्या होते हैं? आंसर सही होगा इसमें बी, लिजार्ड्स एंड स्नैक्स, यानी छिपकलियां और सांप संघ स्क्वैमेटा में होते हैं। आपको बता दें कि क्लास रेप्टिलिया जो है, रेप्टिलिया जो वर्ग है, इसका जो सब वर्ग है, सब क्लास है डायप्सिडा, डायप्सिडा के अंतर्गत स्क्वैमेटा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ का कौन सा समूह पूर्णतः परजीवी है? जो संघ प्रोटोजोआ है इसका कौन सा समूह पूर्णतः परजीवी है, पैरासाइट है? आंसर सही होगा इसमें सी, स्पोरोजोआ। और यह प्रोटोजोआ का उपसंघ है जो स्पोरोजोआ है। और इसके जो जंतु हैं आपको बता दें, प्लाज्मोडियम है, मोनोसिस्टिस है। स्पोरोजोआ के अंतर्गत कौन कौन से जंतु आते हैं? प्लाज्मोडियम जो मलेरिया परजीवी रोग फैलाता है, और मोनोसिस्टिस इसी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी जाति एक ही वंश की है? इनमें से कौन सी ऐसी जाति है जो एक ही वंश की है? आंसर सही होगा इसमें डी वाला, हिस्टोलिटिका एंड कोलाई एक ही वंश के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादविहीन एम्फीबियन हैं। पादविहीन यानी जिनमें पैर नहीं पाए जाते हैं, ऐसी एम्फीबिया कौन से हैं? तो आंसर सही होगा इसमें सी, इथियोफिस। इथियोफिस पादविहीन एम्फीबिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है? इनमें से कौन सा कीट नहीं है? House fly, butterfly, spider, moth. Answer सही होगा इसमें सी, स्पाइडर कीट नहीं है, इंसेक्ट्स नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरस्तु की लालटेन किसमें मिलती है? अरस्तु की लालटेन पूछा गया है, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, starfish, brittle star, sea urchin और सी एनिमोन। आंसर सही होगा इसमें C, sea urchin. Sea urchin को समुद्री अर्चिन भी कहा जाता है। और आपको बता दें कि ये चमकदार होते हैं, गोल गोल से होते हैं, चमकदार होते हैं, इसीलिए इनको लालटेन बोला गया। और अरस्तु की लालटेन क्यों कहते हैं? क्योंकि सबसे पहले अरस्तु ने इनको बताया था, इसीलिए अरस्तु की लालटेन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असमतापी जंतु होते हैं। असमतापी जंतु, तो आंसर सही होगा इसमें D, who can not regulate their temperature, यानी ऐसे जीव जो अपने शरीर का तापमान वातावरण के अनुसार नियंत्रित नहीं कर पाते हैं, कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, उन्हें असमतापी जंतु कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय जंतु जो लवण मात्र के तनिक उतार चढ़ाव सहन कर सकें वह कहलाते हैं। आंसर होगा इसमें पहला स्टेलोहाइलाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलर कोशिकाएं किसका मुख्य लक्षण है? कॉलर कोशिकाएं, तो कॉलर कोशिकाएं मुख्य रूप से स्पॉन्जेस का लक्षण होती हैं। आंसर सही होगा इसमें सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस प्रकार मैमेलिया कार्डेटा में है इसी प्रकार से, तो जो मैमेलिया है ये कार्डेटा का वर्ग है, कार्डेटा का वर्ग है मैमेलिया, तो इसी प्रकार से इसमें कौन सा सही होगा? आंसर सही होगा इसमें सी, ट्रेमेटोडा टू प्लेटीहेलमिन्थीस। ट्रेमेटोडा और प्लेटीहेलमिन्थीस वही संबंध है जो मैमेलिया का कार्डेटा से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंपैंजी, गोरिल्ला तथा मानव एक ही, फिर खालिस्तान है, के प्राणी हैं, तो एक ही ऑर्डर के प्राणी हैं, ऑर्डर भरा जाएगा इसमें, आंसर सही होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पेंगुइन तथा ऑस्ट्रिच में क्या समानता है? पेंगुइन और ऑस्ट्रिच में समानता पूछी गई है, तो ये दोनों पक्षी उड़ नहीं सकते हैं, चल सकते हैं, इसलिए इसका आंसर सही होगा C, they are running birds, they are running bird. Next question है, किस सेट के भ्रूणीय परिवर्धन में लार्वा अवस्था पाई जाती है? लार्वा अवस्था पूछा गया है, आंसर सही होगा इसमें बी, बी वाला जो सेट है, इस सेट में एस्केरिस फ्राग और हाउस फ्लाई है। इसमें भ्रूणीय परिवर्धन में लार्वा अवस्था पाई जाती है। किसमें? एस्केरिस में, फ्रॉग में, हाउस फ्लाई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुआ, जोक तथा सतपदी में क्या समानता है? सतपदी का मतलब होता है कनखजूरा, यानी केचुआ, जोक और कनखजूरा में क्या समानता है? आंसर सही होगा इसमें C, they have ventral nerve cord, इसीलिए समानता उसमें होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोड है, टोड क्या है? Amphibian, fish, mammals, reptiles, toad क्या है? तो इसका आंसर आप लोग बताएंगे कि टोड किसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री मछली एंगुला का साधारण नाम है। समुद्री मछली जो एंगुला है उसका साधारण नाम ईल होता है। सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांस के लिए पाले गए चूजे कहलाते हैं। मांस के लिए जो चूजे पाले जाते हैं आपने देखा, तो इसका आंसर सही होगा बी, ब्रॉयलर कहलाते हैं, ब्रॉयलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटिस्टा अपना भोजन किस रूप में प्राप्त करते हैं? जो प्रोटिस्टा संघ के जंतु हैं वे अपना भोजन किस रूप में प्राप्त करते हैं? आंसर सही होगा इसमें पहला, कीमोसिंथेसिस रूप में प्राप्त करते हैं, यानी रासायनिक रूप से कुछ प्राप्त करते हैं अपना भोजन। जबकि जो फोटोसिंथेसिस होते हैं, पेड़ पौधे जो हरे होते हैं, ये फोटोसिंथेसिस के माध्यम से अपना भोजन प्राप्त कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थिमज्जा अथवा बोन मैरो अनुपस्थित होती है। इनमें से किसमें बोन मैरो नहीं होती है, अस्थिमज्जा नहीं होती है? तो इसका आंसर सही होगा डी, बर्ड में या चिड़ियों में अस्थिमज्जा अनुपस्थित होती है। क्यों? ताकि वे हल्के रहें। अगर अस्थिमज्जा होगी, उनमें हड्डियों में द्रव भरा होगा तो क्या होगा, वजन होगा जिससे वे उड़ नहीं पाएंगे, इसलिए बर्ड में अस्थिमज्जा अनुपस्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति वृत्त वर्गीकरण का आधार है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन सही होगा इसमें बी, कॉमन एवोल्यूशन जाति वृत्त वर्गीकरण का आधार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरीय सममित साधारणता किन प्राणियों में होती है? अरीय सममित, आंसर सही होगा इसमें पहला, which are attached with substratum,
यानी बाइलेटरल सिमेट्रिकल इसमें होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकरण के आधार पर जातियां हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं बड़े बड़े से, और पूछा गया है वर्गीकरण के आधार पर जातियां हैं। आंसर सही होगा इसमें D, fundamental unit in polygenetic history of organism. Next question है, सभी कशेरुकियों का समान लक्षण है। समान लक्षण कौन सा होता है कशेरुकियों का? आंसर सही होगा इसमें डी, प्रेजेंस ऑफ स्कुल, यानी जितने भी कशेरुकी होते हैं, वर्टिब्रेट होते हैं, सभी में स्कुल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लास्टोसील से विकसित होने वाली देह गुहा कहलाती है।
ऐसी देह गुहा जो ब्लास्टोसील से विकसित होती है उसे स्यूडोसील कहा जाता है। स्यूडोसील, सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जीव में पादप तथा जंतु दोनों के लक्षण होते हैं? पादप और जंतु दोनों के लक्षण हो, कौन सा ऐसा जीव है? आंसर सही होगा इसमें सी, यूग्लीना के। जो यूग्लीना है इसमें पादप और जंतु दोनों के लक्षण होते हैं क्योंकि इसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। जब इसको भोजन नहीं मिलता है तो ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया करके अपना भोजन बना लेता है, इसीलिए इसको पादप और जंतु के बीच की कड़ी कहा जाता है। तो इस तरह से भी प्रश्न बन सकता है कि पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी कौन है, तो यूग्लीना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा समूह सही है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है इसमें से कौन सा समूह सही है। आंसर सही होगा इसमें B, centipede, millipede, silver fish, arthropoda, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीनियस ने प्राकृतिक वर्गीकरण किस आधार पर किया था? तो आंसर सही होगा इसमें सी वाला, एवोल्यूशनरी ट्रेंड्स के आधार पर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोलस्का गैस्ट्रोपोडा उसी प्रकार हैं जैसे कि, यानी मोलस्का का संबंध गैस्ट्रोपोडा से है, उसी प्रकार से इसमें किसका संबंध किससे है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन सही होगा इसमें सी वाला, बोथ ए एंड बी, पहला भी और बी वाला भी, यानी पहला और दूसरा दोनों सही होंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षी में होते हैं, पक्षी में क्या होते हैं? तो कैलकेरियस सेल्ड एग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट की गर्दन लंबी किस कारण होती है? हम सभी लोग जानते हैं कि ऊंट की गर्दन लंबी होती है, लेकिन किस कारण से लंबी होती है बहुत से लोग नहीं जानते हैं। आंसर सही होगा इसमें C, increase in size of each vertebra. Next question है, वर्गीकरण के संदर्भ में टैक्सान होता है, यानी क्लासिफिकेशन में टैक्सान क्या होता है? आंसर इसमें सही होगा सी वाला, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्गीकरण किसने प्रस्तावित किया? जो कृत्रिम यानी आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन था ये किसने दिया था? तो लीनियस ने दिया था, लीनियस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती ऑयस्टर किस वर्ग का है? मोती ऑयस्टर तो ये किस वर्ग का होगा? पेलिसिपोडा वर्ग का है, पेलिसिपोडा क्लास का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम किससे प्राप्त होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया रेशम किससे प्राप्त होता है, तो आंसर सही होगा इसमें सी, बॉम्बेक्स मोरी से रेशम प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सेट में अरीय सममिति पाई जाती है? अरीय सममिति होती है यानी बायलेटरली सिमेट्रिकल पाया जाता है। तो आंसर सही होगा इसमें पहला वाला इकाइनोडर्मेटा एंड सीलेंट्रेटा में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कुलम किससे संबंधित है? ऑस्कुलम किसमें पाया जाता है? स्टारफिश में, हाइड्रा में, सिल्वर फिश में, स्पॉन्ज में। तो ऑस्कुलम स्पॉन्ज में पाया जाता है, चाहे वो साइकन हो चाहे ल्यूकोसोलेनिया हो, इसमें सब में क्या पाया जाता है? ऑस्कुलम पाया जाता है है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही सेट है। सही सेट पर कौन सा है इसमें बताना है। तो एडीज येलो फीवर, जो एडीज मच्छर होता है इससे येलो फीवर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा उपयोगी कीट जो जंगली अवस्था में अब नहीं मिलता है, तो बॉम्बेक्स मोरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजों के नाल तंत्र में समान है। क्या समान होता है स्पंजों के नाल तंत्र में? पैरागैस्ट्रिक कैविटी, ये समान होती है। आंसर से होगा डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस शब्द का संबंध है। मेटाजेनेसिस शब्द का संबंध किससे है? आंसर सही होगा इसमें C alternation of generation in Obelia से है। ओबिलिया से alternation of generation. Next question है, पुनरुद्भवन साधारणतः किसमें होता है? पुनरुद्भवन की क्षमता किसमें होती है? रीजनरेशन की क्षमता किसमें होती है? तो आंसर सही होगा इसमें सी प्लेनेरिया में होती है, प्लेनेरिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृंदन अधिकतर किन में होता है? वृंदन यानी स्वार्मिंग किसमें होती है? आंसर सही होगा इसमें डी लोकस्ट में होती है, लोकस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंथोजोवन जंतु हैं। एंथोजोवन जंतु कौन से हैं? आंसर सही होगा इसमें पहला वाला फंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं की पहचान की कुंजी किसने बनाई थी? जंतुओं के पहचान की कुंजी जॉन रे ने बनाई थी, जॉन रे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राइकोनिम्फा किस वर्ग का जंतु है? ट्राइकोनिम्फा, तो आंसर सही होगा इसमें बी वाला मैस्टिगोफोरा वर्ग का जंतु ट्राइकोनिम्फा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ग के जंतुओं के नेत्र लगभग कशेरुकी नेत्रों के समान होते हैं? ऐसा कौन सा वर्ग है जिसके नेत्र कशेरुकी नेत्रों के समान होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें सी सिफेलोपोडा, सिफेलोपोडा के समान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैशियोला हिपेटिका रहता है। फैसियोला हिपेटिका कहाँ रहता है? तो लीवर ऑफ सीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोलस्का में कवच किससे बनता है? मोलस्का में कवच का निर्माण किससे होता है? तो मेंटले से होता है। ऑप्शन सही होगा बी वाला, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नहाने वाला स्पंज है, नहाने वाला स्पंज तो यू स्पंजिया होता है, यू स्पंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, वास्तविक देह गुहा की अनुपस्थिति किस संघ का लक्षण है? यानी किस संघ में वास्तविक देह गुहा नहीं पाई जाती है? आंसर सही होगा इसमें डी, निमेटोडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें तंत्रिका कोशिकाएं तो पाई जाती हैं किंतु मस्तिष्क का अभाव होता है? यानी तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं लेकिन मस्तिष्क नहीं होता है, तो हाइड्रा में। ऑप्शन सही होगा इसमें पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुले परिवहन तंत्र का अभाव होता है किसमें? अर्थवार्म में खुले परिवहन तंत्र का अभाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोसील पाई जाती है, हीमोसील किसमें पाई जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, Arthropoda, Coelenterata, Porifera, Annelida. Haemocoel Arthropoda में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुला रक्त परिवहन पाया जाता है किसमें? ह्यूमंस में, काउ में, एपिस में, कॉकरोच में। तो खुला रक्त परिवहन कॉकरोच में पाया जाता है, कॉकरोच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल वैस्कुलर तंत्र पाया जाता है, जल वैस्कुलर यानी वाटर वैस्कुलर सिस्टम इकाइनोडर्मेटा में पाया जाता है, सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोटोकार्ड पाया जाता है, ऑल कॉर्डेट्स में नोटोकार्ड पाया जाता है, जितने भी कॉर्डेट्स होते हैं सभी में नोटोकार्ड पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन गलत मिला है, कौन गलत मिलित है? तो आंसर सही होगा इसमें बी वाला, एनिलिडा हाइड्रा, ये गलत मिला हुआ है। बाकी जो आर्थ्रोपोडा है उसमें कॉकरोच पाया जाता है, इकाइनोडर्मेटा में स्टारफिश होती है, निमेटोहेलमिन्थीस में स्केरिस होता है, लेकिन एनिलिडा में हाइड्रा नहीं होता है, केचुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सममिति में या सिमेट्री में बाह्य उद्दीपन की अनुक्रिया तेजी से होती है? किसमें होगा? तो बाइलेटरल सिमेट्री में होती है, बाइलेटरल सिमेट्री में।